हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Prince Home Designer में एक और नए प्लान के साथ। दोस्तों, हम आपके लिए डेली नए नए प्लान अपलोड करते रहते हैं। तो आज एक और नया प्लान हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसकी साइज़ है 22 feet by 38 feet. Front से आपको इस प्लान की जो विड्थ मिलती है, यानी जो चौड़ाई है, ये 22 फीट है और इस प्लान की जो लेंथ यानी लंबाई है, ये 38 फीट है। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमने आठ सौ छत्तीस स्क्वायर फीट में two B H K with car parking का house plan design किया है। किस तरह से हमने इस प्लान को डिज़ाइन किया है इतने कम स्पेस में। यहाँ पर आपका पोर्च एरिया में car parking एरिया भी है। तो किस तरह से हमने इस प्लान को डिज़ाइन किए किया है, आज हम इसी प्लान को आपसे डिटेल में जानने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप ना करें, हम आपको इस प्लान के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे कि किस तरह से हमने इस प्लान को डिज़ाइन किया है। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर हम इस प्लान के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। यहाँ पर आपका ग्राउंड फ्लोर का प्लान है सिंगल स्टोरी का, और इस प्लान का जो जो टोटल एरिया है ये है आठ सौ छत्तीस स्क्वायर फीट। और इसमें आपकी जितनी भी वॉल है फ्रेंड, वो चाहे इनर वॉल हो या आउटर वॉल हो, यहाँ पर इस प्लान में सारी फाइव इंच की वॉल आपको देखने को मिलती है। अब हम चलते हैं, देख लेते हैं। सबसे पहले फ्रंट से यहाँ पर आपको गेट मिलता है, नाइन फीट का गेट है। इससे होते हुए पहुँचते हैं आप अपने पोर्च एरिया वाली जगह जगह पर। पोर्च एरिया यहाँ पर आपका सामने मिलता है, porch area with car parking, यानी car parking के लिए आपका पोर्च एरिया काफ़ी बड़े स्पेस में। तो इस पोर्च एरिया की आपको जो साइज़ मिलती है, ये मिलती है नाइन फीट नाइन इंच सामने से मिलती है। नाइन फीट नाइन इंच ये सामने वाली साइज़ आपको मिलती है। और इसकी जो लेंथ यानी लंबाई है, ये आपको फिफ्टीन फीट मिलती है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी बड़े स्पेस में पोर्च एरिया है car parking के लिए। और इस पोर्च एरिया में फ्रेंड यहाँ पर अगर हम इस वाले डोर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको अटैच टॉयलेट प्लस बाथरूम मिलता है। ये आपके गेस्टों के लिए यहाँ पर हमने एक अटैच टॉयलेट प्लस बाथरूम रखा है। आप अपने गेस्टों के लिए ये वाला टॉयलेट और बाथरूम यूज़ करवा सकते हैं। तो इसकी आपको जो साइज़ मिलती है फोर फीट ये है और सामने से सेवन फीट ये वाली साइज़ है। तो four feet by seven feet में यहाँ पर हमने एक बाहर की तरफ पोर्च में टॉयलेट एंड बाथरूम रखा है गेस्टों के पर्पज़ से। यहाँ पर अगर इस वाले डोर की बात करते हैं सबसे पहले फ्रेंड, तो यहाँ पर आपको एक डोर मिलता है थ्री फीट सिक्स इंच का। इससे होते हुए पहुँचते हैं आप अपने बेडरूम में। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको बेडरूम मिलता है। इस बेडरूम का फ्रेंड आप एज अ गेस्ट रूम के पर्पज़ से भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने डबल डोर दिया है। एक तो अपने पोर्च से दिया है, पोर्च एरिया वाली जगह से दिया है, और एक अपने सिटिंग हॉल यानी लॉबी वाली एरिया से अंदर से दिया है, सिटिंग हॉल से, ताकि इस वाले बेडरूम को आप as a guest room use कर सकें। और इस गेस्ट रूम के लिए हमने यहाँ पर बाहर ही एक टॉयलेट एंड बाथरूम भी रखा है, ताकि अगर आप कोई गेस्ट आए तो इस वाले टॉयलेट और बाथरूम को यूज़ कर सकें। तो यहाँ पर आपको इस बेडरूम की जो साइज़ मिलती है फ्रेंड, ये आपको मिलती है eleven feet by eleven feet में ये आपका बेडरूम है, इलेवन फीट की सामने वाली साइज़ है और इसकी जो लेंथ लंबाई आपको मिलती है ये भी आपको इलेवन फीट मिलती है। तो यहाँ पर आपका eleven feet by eleven feet में बेडरूम है और इस बेडरूम में हमने एक विंडो भी दी है ताकि इस बेडरूम का अच्छा से वेंटिलेशन होता रहे। उसके बाद फ्रेंड इसी पोर्च एरिया से यहाँ पर आपको मेन डोर मिलता है, मेन एंट्री का डोर, जिससे होते हुए पहुँचते हैं आप अपने सिटिंग हॉल में। तो सबसे पहले यहाँ पर आपका सिटिंग हॉल या आप इसको लॉबी एरिया, लॉबी बोल सकते हैं, यानी आँगन भी बोल सकते हैं, लॉबी एरिया। तो इस सिटिंग हॉल की आपको जो साइज़ मिलती है, इस ये मिलती है ten feet by nine feet में। टेन फीट आपको ये सामने वाली साइज़ देखने को मिलती है और नाइन फीट आपको इसकी लेंथ ये वाली देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आपका सिटिंग हॉल है और इस सिटिंग हॉल में यहाँ से हमने स्टेयर डिज़ाइन किए, देख सकते हैं। यहाँ से हम अप होते हैं और यहाँ पर हमको लैंडिंग मिलती है three feet by three feet की। फिर इस लैंडिंग से ऊपर यहाँ पर हमको दूसरी landing three feet by three feet की मिलती है। फिर यहाँ से फ्रेंड हम अपने ऊपर छत पे पहुँच जाते हैं। तो ये जो हमने स्टेयर डिज़ाइन की है, ये हमने स्टेयर डिज़ाइन की है seven feet six inch by nine feet में। यहाँ पर हमारी स्टेयर है, कुछ सी टाइप में हमारी स्टेयर है या यू शेप में भी आप बोल सकते हैं। यहाँ पर आपको स्टेयर मिलती है और इसी स्टेयर के नीचे आप अपना सिटिंग यानी सोफ़ा वगैरह भी लगा सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड अगर हम बात करते हैं सबसे पहले इस वाले डोर की, तो यहाँ पर आपको टॉयलेट देखने को मिलता है। हमने यहाँ पर सेपरेट टॉयलेट एंड बाथरूम रखा है। इसकी आपको जो साइज़ मिलती है फोर फीट ये वाली साइज़ मिलती है और फोर फीट भी ये वाली साइज़ है। तो यहाँ पर आपका सेपरेट टॉयलेट है four feet by four feet में और यहाँ पर हमने पीछे एक विंडो भी दी है ताकि इस टॉयलेट का अच्छा से वेंटिलेशन होता रहे। उसके बाद फ्रेंड अगर हम इस वाले डोर की बात करते हैं तो यहाँ पर हमारा जो डोर है टू फीट सिक्स इंच का है। हमारा जो डोर होता है बाथरूम का या टॉयलेट का ढाई फीट ढाई फीट का हम रखते हैं अपने सारे प्लान में। उस इसकी आपको जो साइज़ मिलती है फ्रेंड, ये आपको मिलती है फोर फीट ये वाली साइज़ है, ये आपका बाथरूम है बाथरूम। तो इसकी आपको फोर फीट सामने वाली साइज़ है और four feet four feet six inch आपको इसकी ये वाली लेंथ मिलती है। तो यहाँ पर आपका बाथरूम और इसमें भी हमने एक विंडो भी दी है ताकि इस बाथरूम का प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहे। उसके बाद फ्रेंड इसी सिटिंग हॉल से सबसे पहले हम इस वाले डोर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका थ्री फीट सिक्स इंच का थ्री फीट सिक्स इंच का एक और डोर मिलता है। इससे होते हुए पहुँचते हैं आप अपने इस वाले बेडरूम में। तो यहाँ पर आपको सेकंड बेडरूम देखने को मिलता है। इसकी आपको जो साइज़ मिलती है ये मिलती है इलेवन फीट आपको सामने वाली साइज़ देखने को मिलती है और ट्वेल्व फीट आपको इसकी लेंथ मिलती है। तो eleven feet by twelve feet में यहाँ पर आपका सेकंड बेडरूम है और इस बेडरूम में हमने डबल विंडो बाहर की तरफ दी है ताकि इस बेडरूम का अच्छा से वेंटिलेशन होता रहे। उसके बाद फ्रेंड अगर हम इस वाले डोर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको एक और डोर मिलता है थ्री फीट का। ये हमारा किचन का डोर है। यहाँ पर आपका किचन है, इसमें आप फ्रेंड प्लस डाइनिंग एरिया भी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर हमने काफ़ी बड़ी स्पेस में किचन डिज़ाइन किया है ताकि यहाँ पर आपका डाइनिंग एरिया भी इसमें हो जाए। तो इसकी आपको जो साइज़ मिलती है नाइन फीट नाइन इंच ये सामने वाली साइज़ है नाइन फीट नाइन इंच और इसकी जो लेंथ है यानी लंबाई है, ये आपको ट्वेल्व फीट मिलती है। तो यहाँ पर काफ़ी बड़े स्पेस में आपका किचन प्लस डाइनिंग एरिया भी है और इसमें हमने एक विंडो भी बाहर की तरफ दी है ताकि इस किचन एंड डाइनिंग एरिया का प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहे। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से हमारा आठ सौ छत्तीस स्क्वायर फीट में two B H K with car parking का house plan था। और अगर आप भी अपना कोई भी प्लान हमसे बनवाना चाहते हैं वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये प्लान आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर ये प्लान आपको अच्छा लगा हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक लगातार पहुँचती रहे। Thanks for watching.